और अधे राधे राधे कृष्णा क्रिष्णा क्रिष्णा जे लड़ु गोपाल कि आप सभी भग्तों का हमारे चैनल पर स्वागत है फ्रेंट्स रात में लड़ु गोपाल जी सुलाते समय इन बातों का ज़रूर ज्यान रखें ये बाते बहुत ही ज्यान रखने हो गया है क कफ़वान के बाल सभरूब हैं जब हम लड्ड गॉपाल जी को रात में करserवह द्धा तुन के पास पानी भरकेर जरूर रकंग इंच"? । तुल्सी पता लड्ड को पाल-जी के युक्षृर्ण्गों के शिक्यायं वहसुरि उनके दख्यों पास जरूर रखे, मौरपंख ठाकुर जी के जरूर रखे, इन चीजों का जरूर ध्यान रखे, क्योंकि ये मासूरी, मौरपंख, तुलसी पता, लड़ू को पाल जी को बहुत जादा प्रिया है, और फ्रेंट्स, जल, क्योंकि काना जी के पास, वरंदावन विहारी जी के मंदिर सुबहें भी रात में जल और लड़ू हमेशा भोग के लिए रात में रखे जाते हैं, चलिए अगर लड़ू है तो आप लड़ू भी रख सकते हैं, नहीं तो मिश्री और जल, जल तो आप जरूर रखे, किसी भी गिलाची में, लुटिया में करके, लड़ू को पाल जी के पास में, सुबहें उठाकर आप उस जल का लड़ू को पाल जी को भोग लगाई, और मिश्री का भोग लगाई, फिर उस जल को आप अपने पुरे घर में छिड़ दिया, और बचे हुए जल को आप अपने चाय में, दूद में भी डाल सकते हैं, और नहीं तो आप किसी भी पोधी में दे दे, तुलसी के पोधी में भी दे सकते हैं, ये बाते बहुत सेस होती हैं, क्योंकि हम ठाकर जी की सेवा करते हैं, तो हमें ध्यान रखना चाहिए, उन से जुरू हुई, छोटी छोटी बात होगा, जो चीजे मेरे लड़ू गोपाल जी को पसंद है, हमें ध् रंकदारी कहते हैं, और पुलसी पते लड़ू गोपाल जी के स्री चर्णों में डेली अर्पित करने चाहिए, और जैसे संडे और एकादशी को तुलसी पते नहीं तोड़ते हैं, तो पहले दिन तोड़ के रख ले, और दुवादिशी के दिन भी नहीं तुलसी पता पल्गी